अगर ट्रॉफी की हकदार हैं तो रणबीर भाई के बाद कृतिका है। तो हमारे रिश्ते इतने पक्के हैं, मैंने बार बार ये बोला कि अगर भगवान भी जमीन पे आ जाता है तो ये रिश्ते नहीं टूटेंगे, और वही हुआ। मैं जब बाहर आया तो वो एक कस के गले लगी और उसको पता लग गया कि हाँ भाई बाहर आ गया, अब मैं फ्री हूँ, अब दुनिया को जो बोलना है बोलते रहो, मेरी दीवारें आ गई हैं, चारों तरफ से मुझे घेर लेगी और कोई भी नेगेटिविटी पास नहीं आने देगी। देखो क्या है, विशाल बाहर भी चमचा है और अंदर भी चमचा ही था। उसने जिंदगी में कुछ नहीं किया और ना वो कर सकता। कहते हैं ना कि बातों से जिंदगी नहीं चलती, तो उसके पास सिर्फ बातें ही हैं और कुछ नहीं है। ठीक है, मैं पॉलीगैमी मैं खुद नहीं प्रमोट करता। अब भाई हो गया मेरे जीवन में, अब मेरा काम है सोशल मीडिया पे आना, पर मैं उन चीजों को प्रमोट नहीं करता। कोर्ट में है और कोर्ट का फैसला आते लोगों को पता चल जाएगा क्या होगा या क्या होने वाला है या फिर क्या चल रहा है। मुझे जो सबसे चीजें खाई जा रही थी, थी मुझे लगता था बिग बॉस स्क्रिप्टेड है, पर वहां जाके ऐसी आंखें खुली, ऐसी आंखें खुली कि भाई अगर दुनिया में, इंडिया में अगर कोई शो है रियलिटी तो वो बिग बॉस है।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप देख रहे हैं ABPLIVE और हमारे साथ जुड़ चुके हैं armaan malik। अरमान, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूंगी, सोचा था कि इतनी जल्दी बिग बॉस घर से निकल जाएंगे?
मुझे लगता है जल्दी नहीं थी, दो ही दिन रह गए थे और, और मुझे लग रहा है कि मैंने ट्रॉफी जीत ली है। लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया और कमाल का प्यार दिया। मुझे ऐसा लगता था कि पहले हफ्ते ही मैं निकल जाऊंगा, पर मुझे जब, जब मैं अंदर गया और मैं छह हफ्ते रुका और उसके बाद जो लोगों का प्यार देखने को मिला तो मतलब कमाल था।
हम्म, जैसा कि आप कह रहे हैं कि सिर्फ दो दिन, तो वो मायूसी है क्योंकि इतने दिन आपने क्रॉस कर लिए जिसमें लड़ाई हुआ, झगड़ा हुआ, बहुत सारा प्यार भी आपको मिला, तो बस यही दो दिन अड़तालीस घंटे थे कि आपको बस ट्रॉफी उठाने तक की देरी थी, उसका एक मलाल रहेगा?
नहीं रहेगा, क्योंकि जो हमारे रणवीर शौर्य हैं भाई, आ, वो डिजर्विंग है। और अगर बात करूं तो बीस साल एक्सपीरियंस ज्यादा है, तो मैं चाहता, शुरू से चाहता था कि वो आदमी ट्रॉफी ले, और मुझे कहीं ना कहीं दो सौ परसेंट यकीन है कि ट्रॉफी उसी के हाथ में जाएगी।
हम्म।
और मैं खुश हूँ कि मेरे भाई के हाथ में ट्रॉफी, यानी कि मेरे हाथ में।
आपको उम्मीद थी कि पायल ट्रॉफी लेकर आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं आपका जो अंदाजा था वो गलत निकला। कृतिका अब घर के अंदर है, कोई चांसेस है कि अगर कृतिका भी आ,
अगर
जी।
मैं बताना चाहूंगा वर्षा, अगर इस घर में अगर, अ, नीट एंड क्लीन बिना सोचे समझे चीजें किसी ने की है तो वो कृतिका मलिक है। अगर ट्रॉफी की हकदार हैं तो रणबीर भाई के बाद कृतिका है।
हम्म। अच्छा, एक बहुत बड़ा सवाल यही था कि अरमान आप घर के अंदर हैं, आपसे जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया ने बात भी की तो एक बहुत बड़ा सवाल यही बार-बार आपसे पूछा जा रहा था कि अब आप घर के बाहर आएंगे तो शायद पायल आपको Divorce दे दे, पायल आपके साथ नहीं रहना चाहती, तो इस पर पहले तो अपडेट दे दीजिए, क्या सिचुएशन है?
क्या Payal से आपकी बात हुई? Payal आपकी
सिचुएशन सिचुएशन क्या है ना कि जितने मुंह उतनी बातें, और उसके बाद आदमी कहीं ना कहीं डिप्रेस हो जाता है। मतलब कहते हैं ना कि इंसान है, मरने तक की सोच लेता है। अगर इंसान या फिर दुनिया को चाहिए कि वो Divorce ले ले, उसमें दुनिया खुश है, उसके बाद भी दुनिया खुश नहीं रहेगी, फिर वो मुझे कोसेंगे, फिर कृतिका को कोसेंगे। तो हमारे रिश्ते इतने पक्के हैं, मैंने बार बार ये बोला कि अगर भगवान भी जमीन पे आ जाता है तो ये रिश्ते नहीं टूटेंगे, और वही हुआ। मैं जब बाहर आया तो वो एक कस के गले लगी और उसको पता लग गया कि हाँ भाई बाहर आ गया, अब मैं फ्री हूँ, अब दुनिया को जो बोलना है बोलते रहो, मेरी दीवारें आ गई हैं चारों तरफ से मुझे घेर लेगी और कोई भी नेगेटिविटी पास नहीं आने देगी।
हम्म। जी बिल्कुल। अच्छा, आप घर से बाहर तो आप आ गए, आपको सारी खबरें मिल रही होंगी, तो दो चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि दो कंटेस्टेंट जब घर से बाहर निकले तो आपके बारे में बहुत कुछ कहा जा रहा है। जैसे शिवानी ने इंटरव्यू दिया तो शिवानी ने कहा कि अब आपकी फैमिली के साथ कोई रिलेशन वो रखना नहीं चाहती, और दूसरा विशाल ने आपके और आपकी फैमिली को लेकर बहुत ही भद्दे कमेंट्स किए और कहा कि बहुत ही घटिया लोग हैं, मुझे तो अब आके बाहर पता चल रहा है।
हम्म।
इस पर क्या कहेंगे आप?
देखो क्या है, विशाल बाहर भी चमचा है और अंदर भी चमचा ही था। उसने जिंदगी में कुछ नहीं किया और ना वो कर सकता। कहते हैं ना कि बातों से जिंदगी नहीं चलती, तो उसके पास सिर्फ बातें ही हैं और कुछ नहीं है। और दूसरी बात, मेरी फैमिली के बारे में बोल रहा है, तो मैं बता देता हूँ बेटा, जब तू मेरी जगह आ जाएगा, मेरे जितना कर लेगा, अपनी फैमिली का ध्यान रख लेगा। अभी तू वो है जो अपने घर में अपने कच्छे भी अपने बेड पे छोड़ देता है और उसके बाद तेरे घर वाले वो कच्छे उठाते होंगे। तो जिंदगी में कहते हो ना, किसी ने कुछ नहीं किया तो वो बातें कर सकता है, तो वो विशाल पांडे है। और उसके बाद शिवानी पे आ जाते हैं, तो शिवानी को मैं ये बोलूंगा, छोटी बहन ऐसा है, तू मेरी लाइफ में कभी नहीं थी, कभी आई सामने तो हमने हेलो बोल दिया। तेरे आने ना जाने से मेरे घर में, मैं कहते हैं ना कि वो लाइट जाने से घर में कोई फर्क नहीं पड़ता, इन्वर्टर है मेरे घर में, समझ रही हो।
हम्म।
तो मेरे घर में उसकी पहले भी कोई जरूरत नहीं थी, अब भी नहीं है। कभी रिश्ता हुआ आमने सामने हुए तो भैया हेलो हाय हो जाएगी, पर मुझे नहीं लगता कि जिंदगी में मुझे उससे कोई काम पड़ने वाला है। वो इतनी टैलेंटेड नहीं है। वो घर में भी एक छोटा अखबार थी, बाहर भी एक छोटा अखबार है। और मुझे लगता है कि जिंदगी में उसके लिए मैं एक, अ, एक बात बोल देता हूं कि जिसके साथ वो रहेगी उसको सोच समझ के रहना चाहिए, क्योंकि वो ऐसी लड़की है कि इधर की उधर करने के चक्कर में ना किसी ना किसी को मरवा देगी।
अच्छा, बिग बॉस जाने का जो फैसला था, क्या वो सही रहा?
जी। देखो, मैं पहला ऐसा आदमी नहीं हूँ जिसने ये चीजें की हैं। पूरा बॉलीवुड भरा हुआ है और जो जो बिग बॉस में मुझे मिलने आए, अ, बहुत सारे लोग, मतलब कि एक दो नाम ऐसे भी हैं जिन्होंने दो दो शादियां कर रखी हैं। पर कहते हैं ना कि अ, मैं हूं सामने, मैं बिग बॉस में हूं तो मुझसे सवाल किए जाएंगे। और दूसरी बात, मैं अपनी फैमिली का ध्यान रखता हूं, मैं अपने बच्चों का ध्यान रखता हूं, उनके लिए फ्यूचर का सोच रहा हूं। अगर मैं कल को मर रहा होता तो कोई भी बाहर वाला मुझे खाना देने नहीं आता। और दूसरी बात, ठीक है, मैं पॉलीगैमी मैं खुद नहीं प्रमोट करता। अब भाई हो गया मेरे जीवन में, अब मेरा काम है सोशल मीडिया पे आना, पर मैं उन चीजों को प्रमोट नहीं करता। मैं बार बार ये चीजें बोलता हूँ कि आप इन चक्करों में मत पड़ना, नहीं तो आपको एक से भी हाथ धोना पड़ जाएगा, आपकी लाइफ में वो हो जाएगा जो मेरी लाइफ में हो चुका है। कहते हैं ना कि सौ की स्पीड पे गाड़ी ठुकी और ठुकने के बाद गाड़ी के चकनाचूर हो गया और वो इंसान बच गया, तो वो अरमान मलिक था। मतलब मैंने जीवन में ये गलती की, मैंने दो शादियां की, उसके बाद आज मेरा परिवार कुशल मंगल है। तो अभी भी लोगों को दिक्कत है, पर उससे पहले जब जो चीजें खराब हुई, अलग हुए, चीजें खराब हुई, मरने तक की नौबत थी, उस टाइम कोई नहीं आया समझाने कि हाँ भाई तूने गलत किया था, आज देखिए क्या हो रहा है, या फिर Payal को किसी ने समझाया। उस टाइम क्या था ना, उस टाइम ये था सिर्फ कि हाँ भाई जो चल रहा है चलने दो, मजा आने दो, लोगों को मसाला चाहिए होता है। पर हाँ, मैं ये बात बोलना चाहूंगा कि मैं पॉलीगैमी को प्रमोट नहीं कर रहा। अब मेरे जीवन में ये चीजें चल रही हैं तो मैं क्या करूं, अब क्या कर सकता हूँ बताओ। ये गलती मैंने की है, इसके लिए क्या करूं मैं बताओ, मुझे फांसी में थोड़ी चढ़ा दोगे।
हम्म, हम्म। चलिए अरमान, एक क्विक गेम हो जाए, क्योंकि आपने इतने दिन गुजारे हैं घर में, तो मुझे लगता है कि इस गेम में आप अच्छे से आंसर तो दे पाएंगे। तो कौन वो शख्स है जिससे आप घर से निकलने के बाद नहीं मिलना चाहते, उसकी शक्ल नहीं देखना चाहते?
बहुत सारे लोग हैं, अगर ये बोलो कि किससे मिलना चाहूंगा, एक नाम ऐसा बोलो कि जिससे मिलना चाहूंगा, बाकी एक ही नाम बोलो उसके बाद समझ जाओ किससे नहीं मिलना चाहता।
एक नाम।
दो नाम ऐसे बोलो।
अच्छा, दो नाम ऐसे जिनसे आप मिलना चाहोगे?
मैं पूरी जिंदगी लाइफ टाइम जिनसे मिलना चाहूंगा, रणबीर शौर्य और हमारे साई केतन।
हम्म, और जिनसे दो नाम हो जिनसे नहीं मिलना चाहोगे?
हम्म, मेरे हिसाब से विशाल पांडे और शिवानी।
एड़ा बन के पेड़ा खाने वाला।
अ, क्या नेजी।
हम्म। अच्छा, नेजी से आपने कुछ रैप वैप सीखे, क्योंकि आप लोग बहुत जामिंग करते थे घर के अंदर।
नहीं नहीं, मजेदार आदमी है वो, टैलेंटेड है, और मैं चाहता हूँ वो वहां तक जाए जहां तक लोगों की नजर नहीं जाती, मतलब उससे भी पार।
हम्म। अच्छा, यारों का यार।
आ, रणबीर भाई।
अर, अरमान, इतने दिन आप घर में रहे, कोई एक ऐसा लेसन जो जिंदगी आपको नहीं सिखा पाई, लेकिन ये जो Bigg Boss के कुछ दिन आप रहे उसमें आप वहां से सीख कर आए, कुछ ऐसा लेसन?
पेशेंस, पेशेंस, गाली नहीं देना, पेशेंस।
हम्म। हम्म। अच्छा, वो जो हाथ उठाने वाला जो आपको कांड है, अभी भी लगता है कि नहीं मारना नहीं चाहिए था, या जो किया वो सही है?
मुझे लगता है कि मुझसे ना बहुत बड़ी गलती हो गई, चार पांच मारने थे, एक से काम नहीं चलता, वो गलती हो गई।
हम्म। अच्छा अरमान, अब आप घर के बाहर तो आ गए हैं, आपसे जुड़ा एक केस, अ, काफी viral हो रहा है, ये आपसे जुड़ा एक रेप केस है जिसमें FIR की कॉपी भी viral हो रही है।
हम्म।
अभी तक उसको लेकर आपका स्टेटमेंट नहीं आया है और ना कोई क्लैरिटी आई है।
हम्म।
अ, क्या?
देखो, मैं मैं उसके लिए एक स्टेटमेंट देना चाहूंगा कि मुझे अपनी न्याय न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है, और उसके बाद ये केस कोर्ट में है और इसके बारे में ना तो मैं कोई टिप्पणी करना चाहूंगा ना मैं बोलना चाहूंगा। कोर्ट में है और कोर्ट का फैसला आते लोगों को पता चल जाएगा क्या होगा या क्या होने वाला है या फिर क्या चल रहा है।
जी, लास्ट में ये पूछना चाहूंगी, बिग बॉस तो अब खत्म होने जा रहा है, सेकंड को ग्रैंड फिनाले है शायद अरमान, तो बिग बॉस का चैप्टर अब ओवर है।
जी।
अरमान और उनकी फैमिली को अब हम या तो किसी रियलिटी शो में देखेंगे या उनके रेगुलर ब्लॉग्स में देखेंगे या फिर आप मूवी करने वाले हैं, क्या आगे का प्लान है?
देखो क्या है ना कि मुंबई और बिग बॉस ने मुझे बहुत कुछ दिया है और आगे भी मुझे उम्मीद है वो ऐसे ही प्यार बनाए रखेंगे। और मैं कोई अ, भविष्यवाणी नहीं कर सकता कि मैं क्या करने वाला हूँ, पर हाँ जो मेरी लाइफ है, मेरी ब्लॉगिंग है, मेरी चीजें वो मैं कर, कंटिन्यू करता रहूंगा और कहीं ना कहीं मैं रोज आपको दिखता रहूंगा।
हम्म। और बिग बॉस घर में थे तो सबसे ज्यादा क्या मिस कर रहे थे?
अ, मैं मैं मेरा बेटा चीकू मिस कर रहा था क्योंकि वो मेरा एक बेस्ट फ्रेंड है जो वो मुझसे खेलता है और मैं उससे खेलता हूँ।
हम्म। हम्म। तो आप कब आ- आपका चंडीगढ़ जाना हो रहा है? क्योंकि अ- अभी फिलहाल मुझे लगता है आप मुंबई में ग्रैंड फिनाले तक रुकेंगे, तो क्या पूरी फैमिली वहां आ रही है मुंबई या आप चंडीगढ़ कभी मुलाकात हो रही है?
जी जी बिल्कुल। फैमिली मुंबई पहुंच गई है और आ, मुझे जो सबसे चीजें खाई जा रही थी, थी मुझे लगता था बिग बॉस स्क्रिप्टेड है, पर वहां जाके ऐसी आंखें खुली, ऐसी आंखें खुली कि भाई अगर दुनिया में, इंडिया में अगर कोई शो है रियलिटी तो वो बिग बॉस है, उसके लिए सैल्यूट है।
हम्म।
और कहते हैं ना कि चिड़िया भी बिग बॉस के घर में पूछ के जाती है, तो वहां चिड़िया भी नहीं आती थी,
हम्म।
मतलब इंसान दिखते ही नहीं थे, मतलब इतना मजेदार।
हम्म।
अगर कोई कहता है ना स्क्रिप्टेड, मैं उससे मिलना चाहूंगा एक बारी
हम्म।
और दर्शन करना चाहूंगा वो कौन सा मुंह है जो इतना बोल रहा है।
जी। अच्छा, बिग बॉस टीवी भी जल्दी शुरू होने वाला है, तो आप क्या उन्हें टिप्स देना चाहेंगे जो बाकी कंटेस्टेंट बिग बॉस में आते हैं तो?
मैं उनको ये बोलूंगा भाई और बहनों हल्के में मत लेना, जो चमकदार लाइटें हैं वही आपको परेशान कर दी, लोगों की तो भूल जाओ, इतनी लाइटें हैं वहां पे जितने आपके सिर पे बाल नहीं है। और लाइटें भी वो वाली हैं जो फिल्मी लाइटें होती हैं, इतनी लाइटें हैं ऊपर, मतलब तुम ऊपर ऐसे देखोगे ना, या तो तुम्हें बिग बॉस दिखेगा या फिर लाइटें। मतलब सोच समझ के जाना, ये मत समझ लेना अरे कुछ नहीं होता, तो मतलब ये लगा लेना रात और दिन कटेंगे नहीं।
जी। चलिए अरमान, हमें वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी आप मेकअप लगा के बैठे हैं तो मुझे लगता है कि आपका कोई रिकॉर्डिंग होने वाली है, इसी इस बीच टाइम निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
थैंक यू जी, थैंक यू। जी बिल्कुल।
I wish you all luck.
Thank you ji, thank you Varsha, thank you, thank you.